Hello students, I am your accountancy subject teacher. My name is Ujjwal Chitransh. आज का जो हमारा टॉपिक है वो Basic Accounting Terms के बारे में पढ़ेंगे, जो हमारी क्लास फर्स्ट ईयर में डी के गोयल के बुक के अकॉर्डिंग सेकंड चैप्टर है। इसमें हम अकाउंटिंग के जो छोटे-छोटे टर्म्स होते हैं, अकाउंट्स होते हैं, एसेट्स, लायबिलिटी, कैपिटल, इन सभी चीज़ों के बारे में हमारा ये टॉपिक कवर होगा। तो धीरे-धीरे करके हम इसके एक पार्ट पार्ट वाइज हम सारे वीडियोज़ अपलोड करते रहेंगे। सो, जो फर्स्ट टर्म हमारा भी स्टार्ट हो रहा है वो है assets is equal to liability plus capital. And यही इसी फॉर्मूले को हम कई तरह से लिख सकते हैं, जैसे capital is equal to assets minus liability and liabilities is equal to assets minus capital. जैसे मैथमेटिकल टर्म में हमारे होते थे, तो यहाँ पर भी वही रूल अप्लाई होंगे कि हमेशा एसेट्स की वैल्यू लायबिलिटीज़ एंड कैपिटल के इक्वल होनी चाहिए। जैसे कि मैथमेटिकल टर्म में हम लोग क्लास टेंथ में पढ़ा होगा कि L H S is equal to R H S means left hand side is always equal to right hand side. यही कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे भी अप्लाई होगा, assets is always equal to liability plus capital. अब हम इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। So first term is assets. So there are two types of assets, first is current assets and second is non current assets. Assets की डेफिनेशन एंड सारी चीज़ें मैंने अपने गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंट वाले वीडियो में अपलोड किया है। यहाँ पर हम क्लासिफिकेशन अब देखते हैं। सो करंट एसेट्स के हमारे जो एग्जांपल्स हैं like as cash, bank balance, stock, inventories, debtors, bills receivable, short term investment, prepaid expenses, ये लिखे हुए हैं। इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं करंट एसेट्स सिर्फ वही एसेट्स होते हैं जो for a short period of time के लिए हमारे बिजनेस में इन्वॉल्व होते हैं। कोई भी ऐसी एसेट्स जो फॉर शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए हो, for example less than one year के लिए, तो वो हमारे करंट एसेट्स होते हैं। जैसे कि कैश हमारे बिजनेस में है, बैंक में पैसा है, तो ये क्या होते हैं, शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए होते हैं। आज हमने कुछ परचेस कर लिया, तुरंत ख़त्म हो गए। स्टॉक इन्वेंट्रीज हम रेगुलरली सेल एंड परचेस करते रहते हैं। डेटर्स मीन्स वो पर्सन होते हैं जिन्हें हम क्रेडिट पर गुड्स सोल्ड करते हैं, तो उन पर्सन्स को हम डेटर्स कहते हैं। बिल्स रिसीवेबल भी यही कॉन्सेप्ट है। इस bills receivable and bills payable का एक टॉपिक है जिसे हम बिल्स रिसीवेबल अपने एसेट्स में इंक्लूड करते हैं, बिल्स पेबल को लायबिलिटी में इंक्लूड करते हैं। इस पर हमारा क्लास इलेवेंथ में पूरा एक चैप्टर है बिल्स ऑफ एक्सचेंज के नाम से, हम लोग उस पर पूरा डिस्कस करेंगे। फिर है हमारा short term investment. Short term investment like हम ये कह सकते हैं कि हम इन्वेस्टमेंट अपने बिजनेस में करते हैं, बट इन्वेस्टमेंट हमारे टू टाइप्स के होते हैं, एक हम शॉर्ट टर्म के लिए करते हैं एंड एक लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं। तो जैसा कि हम करंट एसेट्स में देख सकते हैं शॉर्ट टर्म लिखा है एंड जस्ट हमारे नॉन करंट एसेट्स के टाइप्स में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट लिखा हुआ है। सो जो भी हमारा वन ईयर के अंदर इन्वेस्टमेंट है वो short term means current assets, जो वन ईयर से ज़्यादा है वो लॉन्ग टर्म। फॉर एग्जांपल हम किसी भी अगर जगह शेयर्स में, डिबेंचर्स में, म्यूचुअल फंड्स में, जैसा टीवी में देखा होगा, तो ये for a long term investment होते हैं।
फिर इसके बाद से हमारा एक नेक्स्ट एग्जांपल है प्रीपेड एक्सपेंसेस का। तो जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी बताया था, मैं उसका लिंक अपलोड कर दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग का मैंने उसमें एक्सप्लेन किया है प्रीपेड एक्सपेंसेस के बारे में भी, which expenses paid in advance, कोई भी ऐसे एक्सपेंसेस जिनका हम पेमेंट एडवांस में करते हैं वो हमारे प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे स्कूल की फ़ीस हम लोग एडवांस में देते हैं, एल आई सी प्रीमियम का जो पेमेंट होता है वो भी हम एडवांस में देते हैं। सो कोई भी एक्सपेंसेस जिनका हम पेमेंट टाइम से पहले करते हैं एडवांस में, वो हमारे प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं। सो ये हमारे पूरे करंट एसेट्स के एग्जाम्पल्स थे। नेक्स्ट अब हम नॉन, नॉन करंट एसेट्स की बात करते हैं। सो इसमें नॉन करंट एसेट्स में देख सकते हैं there are two types of non current assets, first is fixed assets and second is long term investment. Long term investment मैंने कवर कर दिया। नेक्स्ट हम देखते हैं तो fixed assets. So there are two types of fixed assets, first is tangible and second is intangible. Tangible and intangible assets के बारे में भी पूरा क्लासिफिकेशन, पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने अपने गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के वीडियो में दिया था, मैं उसका डिस्क्रिप्शन नीचे दे दूंगा। सो, जैसा कि हमने डेफिनेशन बताया था, टेंजिबल एसेट्स मीन्स ऐसी एसेट्स जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, वो हमारे टेंजिबल हैं। जिन्हें हम नहीं देख सकते हैं, छू भी नहीं सकते हैं, वो हमारे इनटेंजिबल हैं। Land and building, plant and machinery, computer, furniture, motor vehicles, इन सभी को हम छू भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। सो ये टेंजिबल एसेट्स हैं। गुडविल, पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, ये सारे हमारे इनटेंजिबल एसेट्स हैं जिन्हें हम देख छू नहीं सकते, बट इनकी वैल्यू हम मनी में मेज़र कर सकते हैं। Goodwill is known as name and fame of the firm. Patent means हम लोग जानते होंगे, जैसे कि अगर कोई भी चीज़ कोई पर्सन अगर खोजता है तो वो अपने नाम पर वो पेटेंट कराता है। फॉर एग्जांपल अगर कोई भी मेडिकल कंपनी है तो अगर उसने कोई कैंसर की जैसे मेडिसिन इन खोजा होगा तो उसने वो दवा अपने नाम पे पेटेंट कराई है कि वो दवा सिर्फ वही कंपनी ही बेच सकती है। सो ये पेटेंट का हमारा एग्जाम्पल था। नेक्स्ट है हमारा कॉपीराइट। जैसे कि कॉपीराइट में हम कह सकते हैं तो copyright showing authority, authority means हम अपना अधिकार शो करते हैं। तो मैं इसका एक एग्जांपल भी देना चाहता हूँ कि एक मूवी है ओ माई गॉड, उसमें सभी ने एक देखा होगा लास्ट का कोर्ट सीन, उसमें जो बाबा रहते हैं वो कहते हैं कि भगवान पर सिर्फ हमारा कॉपीराइट है। It simply mean that कि वो शो करते हैं कि उन पर सिर्फ हमारा अधिकार है। तो जहाँ पर हम अधिकार मीन्स अपना राइट शो करते हैं वो कॉपीराइट होते हैं। ट्रेडमार्क is known as, जैसे कि हमारे बिजनेस के कोई ट्रेडमार्क होते हैं, हमारा बिजनेस है तो हमारा कोई उसमें लोगो होगा, कोई ट्रेडमार्क होगा, वो भी हमारे इंटेंजिबल एसेट्स हैं। नेक्स्ट टर्म हमारा जो है वो है लाइबिलिटीज़ का। So we can see that there are two types of liability, same as it is, current liabilities and non current liabilities. So current liabilities में हम सिंपली कह सकते हैं कि जो भी लाइबिलिटीज़ हमारे for a short term period के लिए होंगी, मीन्स लेस देन ईयर, वो हमारे करंट लाइबिलिटीज़ होंगे। एंड जो भी लाइबिलिटीज़ हमारे for a long term period के लिए होंगे वो हमारे नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के कैटेगरी में आ जाते हैं।
एग्जाम्पल्स में भी हम देखते हैं क्रेडिटर्स जैसे हैं, बिल्स पेबल। तो जैसे कि डेटर्स के लिए मैंने कहा था जब हम किसी को क्रेडिट पे गुड्स सोल्ड करते हैं तो वो पर्सन हमारे लिए डेटर्स होते हैं। Same as it is for अगर हम किसी से क्रेडिट मीन्स उधार पर अगर कोई गुड्स परचेस करते हैं तो वो पर्सन हमारे लिए क्रेडिटर्स होते हैं। फिर एक रिटर्न एग्रीमेंट अगर होता है तो वो बिल्स पेबल मीन्स जो पर्सन पे करता है वो बिल्स पेबल नोट करता है और उस पर्सन को हम एक और लैंग्वेज यूज़ करते हैं जो कि हमारा होता है ड्रॉई। ये हमारा बिल्स ऑफ एक्सचेंज के टॉपिक में जैसा कि मैंने कहा ये कवर होगा। फिर है शॉर्ट टर्म प्रोविज़न। अगर हम कोई भी पैसा सेविंग करते हैं, नॉन एक्सपेंडिचर जो हमारे होते हैं, तो वो हम प्रोविज़न अगर शॉर्ट टर्म के लिए कर रहे हैं तो वो हमारा प्रोविज़न के कैटेगरी में आता है। इसमें भी दो टाइप्स होते हैं प्रोविज़न के, जैसे कि हम देख सकते हैं करंट में मैंने लिखा है short term provision and non current में लिखा है मैंने for long term provision. Means जब भी हम किसी अपने एक्सपेंसेस से या फिर नॉन एक्स, अगर नॉन एक्सपेंडिचर है तो ही मैं बात कर रहा हूँ कि एक्सेस एक्सपेंसेस जो हमें पता है फ्यूचर में हमारे खर्चे होने ही हैं, तो उनके लिए हम जो पैसा सेविंग करते हैं या पैसा अपने ऑर्गेनाइजेशन में बचाते हैं वो हम प्रोविज़न कहते हैं। नेक्स्ट टर्म हमारा है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। ये भी हमने अपने गोल्डन रूल्स में देखा था कि कोई भी एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस ड्यू और एरियर मीन्स हमने एक्सपेंसेस अभी पेमेंट नहीं किया है, हमें पेमेंट करना बाकी है, तो वो हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस होते हैं। Other short term borrowings means अब इनके अलावा और भी जो भी हमारे शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स मीन्स एक साल के अंदर अगर हमने किसी से पैसा उधार लिया है या क्रेडिट पे सामान परचेस किया है तो वो सब हमारे करंट लाइबिलिटीज़ होंगे। नॉन करंट लाइबिलिटीज़ में जैसे बैंक लोन मैंने लिखा है, तो अगर हम बैंक से लोन लेते हैं तो वो for a long term period के लिए होता है, means more than one year के लिए। सो ऐसी लाइबिलिटीज़ जो हमारे लॉन्ग टर्म के लिए होंगे वो हमारे नॉन करंट लाइबिलिटीज़ होंगे। लाइबिलिटीज़ की डेफिनेशन होते हैं an amount which we have to pay in future known as liability. तो अगर शॉर्ट टर्म के लिए हमारे हैं पेमेंट के लिए तो वो करंट हैं और लॉन्ग टर्म के लिए हैं तो वो नॉन करंट हैं। फिर नेक्स्ट टर्म जैसे हमारा है डिबेंचर्स। सो डिबेंचर्स भी हमारे बोरोइंग्स होते हैं कि जब भी किसी कंपनी को पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो वो मार्केट में अपने डिबेंचर्स को इशू करते हैं। Debenture is a part of loan, ये हमारे एक लोन का पार्ट या फिर is a type of loan हम कह सकते हैं। ये हमारे लोन के ही तरह काम करते हैं और ये लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं। लॉन्ग टर्म प्रोविज़न मैंने डिस्कस कर ही दिया है कि अगर हम कोई भी ऐसा पैसा सेविंग करते हैं जो for a long term period के लिए हो, एक्सपेंसेस के लिए जो पता है कि फ्यूचर में होंगे ही या खर्च होंगे ही, लॉस होगा ही, तो उसके लिए जो हम पैसा बचाएंगे तो वो हमारा लॉन्ग टर्म प्रोविज़न होते हैं। एंड इनके अलावा अगर हमारे कोई और भी ऐसे लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हैं जो हमारे for more than one year के लिए होंगे तो वो सब हमारे नॉन करेंट लाइबिलिटीज़ के कैटेगरी में आते हैं। तो ये हमारा आज का टॉपिक था जिसमें हमने एसेट्स लाइबिलिटी को कवर किया। एंड कैपिटल हम लोग अच्छे से जानते हैं, डेफिनेशन भी मैंने बताया था कि जब भी कोई बिजनेसमैन अपने ऑर्गेनाइजेशन में कैश, स्टॉक या कोई भी मटेरियल से अपना गुड्स से जो भी अपना बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करते हैं तो वो उनके लिए क्या होती है, कैपिटल होती है। बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हमें एसेट्स की भी ज़रूरत पड़ती है, लाइबिलिटीज़ की भी ज़रूरत पड़ती है, तो बैंक से पैसा भी लेना पड़ता है। तो ये सब हमारे लिए मिल के क्या होते हैं, हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए कैपिटल का काम करते हैं।
तो हमारा आज का टॉपिक ये कंप्लीट होता है। डिस्क्रिप्शन में मैं गोल्डन रूल्स के अपने लिंक मेंशन कर देता हूँ, और अगर किसी को भी कोई स्टूडेंट्स को कभी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you students.